अब आपको प्रमाण देख लिजी कि मानों को मोती दीनो मानों को मोती दीनो देवन को यमरत असुरन को सुरा को दान कईदारो यह सागर की वात है मानों को पहनने के लिए मोती चवताratन देदिया देताओं को अमरत देदिया राक्षसों को मदिरा देदिया इंद्र को ऐरावत देदिया काम देनु देदिया लेकिन इतने ही कमदान नहीं क्या सागर ने कि आपने हिदे को पाण विराजित की निसूलपा और रहने को हिदे में विस्णू को जगह दईडारो छीर सागर में अपने हिदे में भगवान को रहने की जगह दे रखी है सागर ने कि रूठ जो संत का हुकाम नहीं आयो है कि रूठ जो संत का हुकाम नहीं आयो है और धाई एंजली में सागर पान कईदार है सब को सर्वत्स लुटा दिया और महाराज जब अगर्ष्ट रिसी को क्रोध आया तो ब्रह्मा सिव कोई काम नहीं आया धाई अंजली में पूरे सागर के जलका पान कर गया अश्ट जो सागर को पी सकता है वह तुम किदर लगते हो यही कहना चाहरा हूं कि अगर संत के सानित में साश्टाइंग दंदवत के जाओगे मेरे भाई बेहन तो जैसे सागर के जलको क्रोध में पी लिया ऐसे तुम्हारे दिल के दर्द को हर्थ से पी लेगा और मुस्कान देदेगा संतों के शानित में आने का संत का दर्शन का फल क्या है एक बार क्या हुआ भगवान स्री हरी ने देवरिशी नारत से कहा कि देवरिशी क्या कर रहे हो बोले माराज मैं सोचता हूं कि संत के दर्शन का फल जानो आप बताओ बुले काम करो चले जाओ फला गाओ में फला आदमी के फला किसान के घर में एक भैस ने बच्चा दिया एक भैस ने बच्चा दिया वह आपको बताएगा कि संत के दर्शन का क्या फल मिलेगा हरी इच्चा देवरिसी नारत गए और जैसे आप पहुच्चते हैं दंड प्रणाम हुआ किसान ने उनका आसन लगाया पूजन किया अर्चना किया बंदन किया देवरिसी कैसे पधारे बोले वही आपके घर में जो बच्चा जन्म दिया है भैसका वह बताएगा कि यह संत दर्शन का फल लेकिन यहां तो खत्म हो गया खेल देवरिसी नारत सामने जाए तब तक उसका राम नाम सत्य पूरो थे देवरिसी नारत में सोचा यह तो प्रयास्त मिरर ठक रहा है पुनाह उनके पास गए और कहने लगे महराज आप बताओ बोले अब चले जाओ नार्ण पार्टिल के घर में गाय ने बच्चा दिया है देवरिसी नारत का आगमन हुआ देवरिसी नारत के घर में पुनाह आगमन हुआ वहाँ पर दंड प्रणाम हुआ ति परायरता हुई चर्ण पखारे गया आसन दिया गया वहां जाकर देका तो उसका विराम नाम सत्य पूरो महाराज ये तो अटपटा हो रहा है जहां जाता हूँ आहीं बोले चले जाए हमांचल नरेस राजेस जी कहां भी एक बच्चे ने जन्मिलिया है राजा के घर में बच्चे ने जन्मिलिया है देवरिसी नारत के द्वार पर गए और जैसे उसका साक्षात कार हुआ उसका भी काम पूरा ही हो गया देवरिशी नारद हतास होगे भगवान हमें का कुर संद का दर्शन का फला हमें बताएगा को बले चले जाओ पार्वती नती के तट पे हिमांचल की कंदराव में एक इवाश अन्यासी बैठा है अब वो बताएगा आपको कि संद के दर्शन का फल क्या है देवरिशी नारद का आगमन हुआ अब बात इस्टाप किया जाती है न राजेश जी तो थोड़ा डर भी लगता है देवरिशी नारद पोचे नमो नारहन महाराज नमो नारहन आओ विराज वासर पर बताओ कैसे पधारे बोले भाई बताओ तो सही पर डर लगें बोले क्यूं बोले अभी तक जिनको बताये ना उसका अनुवो कुछ ठीक नहीं है बुले नहीं नहीं बताओ कोई यह हिस्वई जो रा मेरा चिराखा वो को करिक तरक बढ़ावा हिसाखा बताओ आप तो बुले महाराज संत के दर्शन जानने के लिए गया तरह तरह की योजनाइवनी जहां के वहां जिसके समच गया नजर मिलते ही बेड़ा पार हो गया ना आस रही ना स्वास रही ना आसा रही ना आत्रपती रही वह यह उनी छोड़के चला गया अभी आप पो बता रहा हूं लेकिन मुझे डर लग रहा है कहीं यहां भी मावला गड़बड़ना हो जाओ सन्यासी ने कहा मूर्ख अभी तक नहीं पता चला कि संत दर्शन का फल क्या होता है पहली बार तुझ से मिला वो मैं ही था संत का दर्शन पाते ही यह उनी मुक्त हो गया दूसरी निक गव यह उनी में मैं आगया यह संत के दर्शन का फल था पुना जब तुम्हाया वो यह उनी छूट गई राजा के घर में पैदा हो गया यह संत के दर्शन का पलता तूसरी बार जब संत का दर्शन हुआ तो मेरे ठाकुर ने नर से नारायन बना के घर घर में पुझवा दिया यह मेरे संत दर्शन का परिवाल की प्रेम जबू है जी प्रेम जबू की प्रेम जबू अलांट हो गया की प्रेम जब अनंत हो गया रोम रोम संत हो गया प्रेम जब अनंत हो गया रोम रोम संत हो गया जो मेरा में सन्त हो गया लूमरा में संत हो गया तेम जबू तेम जबू तेम जबू अनन्त हो गया दो मेरो मसंप गया तेम जबू तेम जबू तो गया तो मेरो मसंप गया तेरे सीरा आजेश जी आरती प्रसाद के भी परक्रिया कर लो आप पता है जिसे पकड के लाए हो मेरा उपनाम पता नहीं आपको मेरा उपनाम बावरा है है ना तो वो है कि न वो होस में थे न हम होस में थे और दोनों मुहबबत की आगोस में थे तो यहाँ पता ही नहीं लगेगा समय का आज प्रथम दिने इसलिए भागवत जी का व्याख्यान तो हम करेंगे ही भागवत माहतम की परक्रिया पर चल रहे हैं और आरठी की प्यारी भिकरिये कहा कम कंचन कौम मालिजयं अस्तु जो श्रीमत भागवत का था जहीं हाँ आप है हवार मानाई जो वरहे ते आ cabinet है